Hello students, how are you all? Today we will learn chapter 4 of history and the name of the chapter is Tribals, Dekus and the Vision of a Golden Age So as we all know, what is tribal? Tribal क्या है? One minute Tribal एक वो community होती है जो जंगलों में रहती है जिसे हम आदिवाशी भी कहता है Dekus डिकूस इन दे सेंस अगर हम कहने जाए तो आउटसाइडर्स जिसको अभी आगे फर्दर डिटेल में पढ़ेंगे एंड दे विजन ऑफ गोल्डन इज तो यह विजन क्या था ट्राइबल्स और डिकूस का जिसके बार में यह पूरा चैप्टर है तो यह 1895 की बात है जब वह मतलब वहाँ पर जंगलों में और गाउं गाउं वह गूम्राइब तो यह 1895 की बात है छोटा नाखपुर जारखंड में पीपल से हीहड मेल्यक्यूलेakt पावर और लोगों का यह मानना थै कि उसके पास मतलब जादू सकती है He could cure all diseases and multiply grain और लोगों का ये मानना था कि उसके पास जो जादूई सकती है तो जादूई सकती से किसी का भी मतलब जो दुख दर्द है जो भी बिमारी है वो मतलब cure कर सकता है मिटा सकता है और जो grains है मतलब जो अनाज है उसको वो double कर सकता है multiply कर सकता है और फिर उसके बाद जो बिरसा है उसने खुद डिकलेर करती है जाकि भगवान ने खुद उसे यहां पर भीजा है मतलब जो लोगों का जो दुख दर्द है जो मुसके लिए उसको हठाने के लिए free them from the slavery of decous जिसे हम outsiders कहते हैं और वो कहता है कि मुझे यहां पर भगवान ने बेजा है लोगों की जो मुसीबते हैं वो मुसीबते दूर करनी है मुझे और जो लोग मतलब slavery के अंडर है मतलब जो लोग slavery में हैं decous के अंडर में उन से मतलब वो छुडवाना चाहता है अपने जो slavery है वहाँ पर उनको छुडवाना चाहता है बिर्सा सुन थाउजन्स बिगन फॉलाइंग बिर्सा और उसके बाद मतलब कई लोगों ने बिर्सा को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया और बिलिविंग दैट ही वाज भगवान और गॉड़ और लोगों ने कि यह में लिए वह एक भगवान है एक गॉर्ड है और यहां पर हमारे जो भी मुस्तिबत है जो भी हमारी मुश्किल है उसको यह दूर करना है बिर्सा मॉंडा बिर्सा वोर्ब बान इन फामिल्य आफ मॉंडा अब यह जो बिर्सा है वो एक मुंडा स्ट्राइ 앞에 में बॉन हुआ था मुंडा क्या है पर एक को मुंड कोंडी है ठ्राइबल गूरूप मी यह नकल एक्षिता चॉटा नाकपुर में इन ध्यों गूसीजद ट्राइबल हन मिरें इस फालोवर्व мень लिएatải और एंस यह उनके फॉलोवर से बिर्सा मुंडा के and all of them in different ways were unhappy with the changes that they were experiencing and the problems with they were facing under the British rule और मतलब जो यह ट्राइबल्स ग्रूप थे जैसे कि मुंडा से संथल से औरियोन से यह लोग मतलब बहुत ही unhappy थे ठीक है क्योंकि उनकी जो उनके उपर मतलब बहुत सारी क्या कहता है changes आ रहे थे उनके अंदर they were facing many problems उन लोगों को बहुत सारे problems को face करना होता था किसके अंड British rule के अंडर में and their familiar ways of life seem to be disappearing और वो मतलब जिस तरीके से रह रहे थे वो मतलब पूरी change उनकी जो lifestyle है वो पूरी change हो रही थी and their livelihoods were under threat और उनका जो जीवन था वो लोग जैसे जी रहे थे वो मतलब एकदम खत्रे में था and their religion appeared to be in danger और उनका जो धर्म था वो भी एकदम खत्र to resolve अब यह जो problems थी यह Tribal's group को तो उसके लिए वो problem से बहार निकलने के लिए बिरसा ने मतलब क्या setup sorry क्या setup किया था tribal peoples under the British और जो Tribal's people है जो Tribal's के लोग है उनका मतलब क्या हाल होता था British के अंडर में and how did their lives change और उनका जो जीवन था Tribal's का वो मतलब कैसे चेंज हो गया there are some sorry these are some of these questions you will read about in this chapter तो यह सारे कुछ questions है जिसके बार में हम आगी यह chapter में पढ़ेंगे so you have read about tribal society last year so I think seven standard में आप लोग ने पढ़ा होगा कि what are tribal societies tribal societies क्या होती है and most tribes have had customs and rituals और कुछ tribes ऐसे भी होते हैं जिनके कुछ अपने customs होते हैं जिनके अपने कुछ rituals होते हैं that were very different from those laid down by the Brahmins और वो मतलब बिलकुल different होते हैं सबसे अलग होते हैं जैसे कि यह भ्रामिन्स लोग जो होते हैं उनसे बहुत ही difference होते हैं this societies also did not have the sharp social divisions और यह जो society है जो tribal society है उनका अपना कोई social मतलब division नहीं होता है right that were characteristics of caste societies और मतलब जैसे कि इनका कोई social division नहीं होता है मतलब वो सब एक ही है tribal community के तो इसलिए उनका मतलब जो है characters of caste societies भी वैसा कुछ होता नहीं है and all those who belong to the same tribes और मालों कि अगर जो भी है मतलब सब एक same tribe से belong करते है thought of themselves as sharing common ties of kingship मतलब वो एक दूसरे से सब जुड़े हुए होता है सारे tribes वाले and how did not sorry how however this did not mean that were that there were no social and economic differences within tribe मतलब यह यह हम कह नहीं सकते कि जो है वो मतलब social and economic differences भी हो सकते हैं tribes में now how did tribal group live अब जो यह tribal group है वो मतलब कैसे रहते थे उसके बार में हम दिखते हैं so by the 19th century अब यह बात आई 19th century की tribal people in different sorry tribal people in different parts of India were involved in varieties of activities तो यहां पर जो भी 19th century में tribal के लोग थे वो लोग अलग-अलग types की मतलब activities करते थे somewhere June cultivators अब बात करता है कि जो tribal की लोग थे वो तो मैं पता है कि वो लोग जंगलों में रहते थे वहां पर करते तो अब यहां पर यह वर्ड नया आया है जुम कल्टीवेटर दिखते हैं what is जूम कल्टिवेटर, so some of them practiced जूम कल्टिवेशन, तो कुछ ट्राइबल ऐसे थे, जो जूम कल्टिवेशन करते थे, that is sifting cultivation, sifting cultivation क्या होता है, देखते हैं, this was done on small patches of land, mostly in forest, तो यह जूम कल्टिवेशन है, यह मतलब एक दम छोटे से लैंड पे इसको किया जाता था, वो भी कहा पर forest में, and the cultivators cut the tree tops to allow sunlight to reach the ground, अब जैसे कि यह लोग जंगल में, वहाँ पर cultivate कर रहा है, तो जंगल में तो क्या होता है, कि सब पेड़ वागेरा होता है, तो यह ट्राइबल से लोग क्या करते थे, कि जो trees होते थे, तो trees माल लो यह tree है, ठीक है, इसका जो यह tree top है, उपर का जो है, वो पूरा काट देते थे, ताकि उपर से sunlight जो है, वो नीचे, crops जो वो लोग उगाते हैं, वहाँ पर, वो sun rays गिर सके, and burn the vegetation on the land to clear it for the cultivation, और नीचे जो land होता था, उसको मतलब पहले तो वो जला देते थे, और उसके बाद वो वहाँ पर cultivate करते थे, they spread the ash from the firing, और वहा दूप की वज़े से, फिर उसको यह लोग क्या करते थे, उसको जला देते थे, और जलाने के बाद उसकी जो एस होती थी, उसको एकदम spread करते थे वो पूरे land में, which contain potas to fertilize the soil, और जो यह एस है, उसके अंदर potas होता है, जिसकी जो soil होती है, वो एकदम fertile हो जाती है, they use the ash to cut trees and the hoe to scratch the soil in order to prepare it for cultivation, अब यह tribals क्या करते है, X का use करते हैं, trees को cut करने के लिए, and the hoe to scratch the soil, hoe एक instrument आता है, जो farming के लिए यह यूज करते है, मिटी को scratch करने के लिए, तो यह सारी चीज़े वो लोग यूज करते हैं, cultivation के लिए, they broadcast the seeds, broadcast मतलब sow करना, जो बीज होते है, वो sow करना ह होता है, land पे, that is scattered the seeds on the field, instead of plowing the land, and sowing the seeds, मतलब जैसी वो वहां पर ऐस फेला देते हैं, वो सब cultivation के लिए, मतलब तयार हो जाते हैं, और उसके बाद वो वहां पर पूरा, जो seeds होते हैं, वो वहां पर sow कर देते हैं, once the crop was ready, अब जैसे ही crop तयार हो जाता है, harvesting के लिए, ठीक ह and harvested, they moved to another field, अब जैसी वो उसको harvest कर देते हैं, वो land ऐसे ही छोड़ देते हैं, फिर वो वहां से दूसरी कोई जगा चले जाते हैं, ट्राइबल्स, a field that had been cultivated once was left fellow for several years, अब जैसी कि एक जमिन उन्होंने मतलब cultivate कर ली, फिर वही जमिन को ये लग सालों साल तक मतलब ऐसे ही उस soil recovers fertility, और इसकी जो ये land है, मतलब इसलिए उसको left किया जाता था क्योंकि उसकी जो नीचे की जो soil है, वो एकदम fertile हो जाए, दूसरी बाल वहां पर crop उगाने के लिए, right, so it is called zoom cultivation, clear हो गया, zoom cultivation में फिर बता देता हूं, ये land है, ट्राइबल्स यहां पर आते हैं, पहले तो क् क्योंकि नीचे जो जमीन है, वो पूरी सुख जाए, और सुखने के बाद इसको पूरा जला देते हैं, जलने के बाद इसकी जो एस है, उसके अंदर पोटेस होता है, वो पूरा यहां पर स्प्रेड कर देते थे, लेंड में ताकि जो soil है, वो पूरी फर्टाइल हो जाए, फर्टाइल होने के बाद वो वहां पर जो क्रॉप से वो वहां पर उगाते थे, क्रॉप उगाने के बाद उसको हार्वेस्ट करते थे, और हार्वेस्ट करने के बाद यह जो जमीन है, उसको पूरी छोड़ देते थे, और यह जो ट्राइबल होते थे, वो किसी और जमीन के खोज में चले जाते थे तो it is called zoom cultivation clear then shifting cultivators were found in the hilly and forested tracks of Northeast and Central India अब shifting cultivators कौन होते हैं तो देखो shifting cultivators were found in the hilly and forested tracks of Northeast and Central India अब यह जो shifting cultivators है वो मतलब कहां पर पाए जाते हैं North East में पाए जाते हैं and Central India अब जो 36 गड़वाला पुरा जो एरिया है वहां पर पाए जाते हैं they lives of these tribal sorry the lives of the of these tribal people depend on free moment within the forest and on being able to use the land and forest for growing their crops और जो shifting cultivators है वो लोग मतलब कैसे जीते थे the lives of these tribal people depend on the free moment मतलब एकदम free रहते थे और उनका काम क्या होता था within forest जंगलों में गुमते रहते थे and on being able to use the land और वो जो लेंड होता है उसको उसका मतलब use करते and forest for growing their crops तो वहाँ पर जो लेंड होता है वहाँ पर वो लोग रहते और जो forest होता है वहाँ पर वो लोग crops हुगाते and that is the only way they could practice shifting cultivation और इसी तरह से मतलब उनको shifting cultivation या shifting cultivators भी कहा जाता है so this is the difference between shifting cultivators and zoom cultivators उसके बाद somewhere hunters and gather और कुछ लोग जो थे वो मतलब hunters थे जो ट्राइबल्स थे वो कुछ लोग hunters भी थे और कुछ gatherers भी थे अब देखते हैं hunters और gatherers कैसे है in many region tribes group lived in hunting animals and gathering forest produce और कुछ region में जो ट्राइबल्स होते थे वो मतलब animals का hunt करते थे animals को hunt करते थे उनका सिकार करते थे जानवरों का and gathering forest produce और जंगोला से कुछ किमती चीजे जो है उनको produce करते थे जैसे कि honey वगेरा है वो वहां से ले लेते थे they saw forest as essential for survival और उनका यह माना था कि यह community है tribal community जो औरिशा के जंगल में पाई जाती है they regularly went out on collective hunts and there divided the meat amongst themselves और यह जो community है यह meat को divide कर देते हैं the eight fruits and roots collected from the forest और यह लोग मीट के इलावा यह क्या खाते है fruits भी खाते है roots जो roots होते है plants के वो भी मतलब खाते है from the forest and cooked food with the oil they extracted from the seeds of the saal and mahuwa और उसके बाद यह लोग खाना भी पकाते हैं with the oil यह oil का यूज करके खाना बनाते है और यह oil कहां से लाते हैं यह लोग saal tree होता है और एक है mahuwa यह दो tree होते हैं जहां सी यह लोग soil जो है वो extract करते हैं मतलब हां सी यह soil को निकालते हैं they used many forest srubs and herbs for medical purposes और जंगला में तो हम सबको पता है कि वहां पर बहुत सारे srubs और herbs पाए जाते हैं medicinal purposes के लिए उनका यूज करते हैं दवायों के लिए उनका यूज करते हैं दवायों के तौर पे and sold forest produce in the local market और यह लोग जो जंगलों में से जो कुछ इखटा करते हैं जैसे कि हनी है ठीक है तो हनी को निकाल कि यह लोग क्या करते थे ट्राइबल्स लोग वो लोकल मार्केट में उसको बेच देते the local viewers and leather workers turn to the cons sorry one minute the local viewers and leather workers turn to the cons when they needed supplies of kusum and palace flowers to color their clothes and leather अब यहां पर बात आती है कुछ वीवर्स की और कुछ leather workers की वो लोग भी मतलब जो cons community है जो cons tribal है वो भी उन पे कुछ कई बार dependent होते हैं कैसे क्योंकि जो यह वीवर्स और leather workers है जो उनको मतलब जरूरत रहती है cons वा यह जो cons tribe है उनकी जरूरत पढ़ती है क्यों क्योंकि यह लोगों को cons से यह क्या चाहते है कुसूम एंड पलास यह flowers है जिनकी यह वीवर्स और leather को सक्त जरूरत होती है क्यों क्योंकि यह लोग क्या करते हैं to color their clothes मतलब जो कपड़े होते हैं उनको color करने के लिए और जो leather होता उस पे भी यह color करने के लिए यह trees की जरूरत होती है flowers की जरूरत होती है तो जो यह वीवर्स और leather है जो वर्कर्स है वह खौन्स ट्राइवल्स पे पूरा dependent होते हैं इसके लिए कुसुम यह एक flower है और पलास जिसको हम कहते हैं के सुड़ा जिसके अंदर से हम color बना सकते हैं from where did this forest people get their supplies of rice and other grains यहां पर एक question कुछा की है यह लोगों को मतलब कहां से मतलब from where did this forest people मतलब यह जंगल के जो लोग रहते हैं जो ट्राइबल्स लोग मतलब उनको कहां से पूरा supply होता है rice and other grains तो देखते हैं at times they exchange goods अब जैसे ही यह जो goods है जैसे कि पलास है कुसूम है यह flowers जैसे मतलब वहां पे market में बेचते हैं getting what they needed in return for their valuable forest produce जैसे उनको वह माल बेचते हैं उनको सामने कुछ ची है वह मिल जाता है at other times they bought goods with the small amount of earnings they led और कई बार तो यह होता है कि वह लोग मतलब एक दम सस्ते दाम में वह मार्केट में वह जो भी प्रोड्यूज है forest का वह मतलब बेच देते हैं और सामने मतलब उनको बहुत ही कम दाम वाला उनको कुछ चीज मिल जाती है in return में some of them did odd jobs और जो tribes होते हैं वह मतलब कुछ jobs करते हैं गाओं में जैसे कि carrying loads और building roads कुछ वजंदार उठाना या फिर रोड बनाना यह भी कुछ काम करते थे किनिटीज के लोग वाइल अदर्स लेवर्ड इन दर फिल्स ऑफ पीजन्स और कुछ लोग जहां वह खेतर जो खेत वगेरा होती थी वहां पर भी काम करते थे कुछ फार्मर्स के अंडर भी काम करते थे and when supplies of forest produce shrank अब जैसे कि जो supplies थी forest produce की जैसे वह shrank हो गई ठीक है the tribal people had to increasingly wander around in search of worth तो जो भी मतलब tribal's लोग थे अब जैसे कि जो जंगल की जो produce थी वह मतलब स्रेंग जैसे कि वह disappear हो गए तो tribal people लोग क्या करतें increasingly wonder मतलब एकदम यहां वहां घुमने लगतें क्यों वह कुछ काम ढूंडने के लिए as laborers मतलब मजदूर की कोई job करने के लिए वो लोग यहां वहां घुमते रहते ने क्योंकि जंगल में कुछ मिल नी रहा था produce का ठीक है तो यह लोग कुछ काम धंता वहां पर ढूंड रहे थे but many of them like the bygars of Central India वे रिलेक्टन टू डू वर्क फॉर अधर्स तो एक कॉम्यूनिटी है वह बाइगास जो Central India मतलब 36 गड़ के आज पास मतलब यह ट्राइबल स्पाई जाती है वह क्या है देवे रिलेक्टन टू डू वर्क फॉर अधर्स मतलब यह दूसरों का वर्क करने के लिए वह लोग मतलब वह लोग दूसरों का वर्क एकदम कर देते थे देगास सो देमसेल्स एस पीपल अफ दा फॉरेस्ट और जो बाइगास कॉम्यूनिटी है वह लोग मतलब अपने आपको एक जंगल के लोग की तरह मतलब मतलब क्यूंकि वह जंगल से आये हुए हैं लिए वहा दूसरों बाइगास से वोग का राव मतलब अमसल थे दुखी दैज कैसे शिंदे शता रहते थे लोग के जंगल हो थी याशा होती है जासे का कोई लकड़ी planned की medicine तो वह जंडल वोड मतलब बेच के वह कुछ पैसे कमा लेते थे, कोई हनी है तो हनी को बेच के वह कुछ पैसे कमा लेते थे, तो ऐसी मतलब वह जंगल में मतलब रहते थे, और इसलिया मतलब ऐसा हुआ कि कई बार जो है वो जंगल में कुछ उनको मिन ली रहा था और लास्टली उन्होंने सोचा किया उनको मतलब एक लेबरर बनना पड़ेगा अब क्या होता है कि जो ट्राइबल ग्रूप्स होता है उनको मतलब कुछ खरिजना भी होता है और कुछ चीज उनको बेचने भी होती है इन और टू बेबल टू गेट दगुड़ क्योंकि उनको भी कुछ चीज वगेरा चीए जैसे कि कोई ग्रेंस कोई अनाज वगेरा है उनको भी कुछ चाहिया होता है देट वर नॉट प्रोडूज विदिन दर लोकालिटी और जो है वह मतलब वहां की जो फॉरेस्ट होते हैं वहां पर तो यह कुछ प्रोडूज होता नहीं है और इसे लिए यह जो ट्रायबल्स गुरूप थे वह मतलब किस पेक होते थे जो ट्रेडर रोकल मार्केट में उनके उपर वह डिपैंड होते थे और जो मनी लेंडर से वो उन पे depend होते थे जो tribal groups से वो money lender से भी depend करते थे क्योंकि उनको भी पैसे चाहिए होता है कुछ अनाज रासन पानी चाहिए होता तो वो traders का contact करते था कि उनको कोई काम मिल जाए वो लोग money lender का contact करते था कि उनको कुछ पैसे मिल जाए traders came around with things for sale and sold the goods at high price अब जो ये traders होते थे वो लोग क्या करते थे जो tribal group होते थे उनसे एकदम कम दाम में कोई भी चीज़ खरीदते थे और जब ये लोग खरीदने जाते तो उनको एकदम high price में उनको बेच देते थे या तो दुसरे लोग अगर कोई लेने आते तो उसको भी high price में ये लोग पेच देते थे and money lenders gave loans with which the tribals met their cash needs और जो money lenders है वो इनको loan देता था और जो loan की जो payment है ये लोग मतलब कभी भी मतलब pay नहीं कर सकते थे and adding to what they earned लब उनकी जो कमाई होती थी वो मतलब बिलकुल ना के बरोबर थी तो उनकी जो loan होती थी मतलब वो भी भरपाई नहीं कर पाते थे money lender को but the interest charge on the loan was usually very high और दूसरे बात यह कि जो money lenders जो loan तो देता था लेकिन उनका जो interest charge होता था जो व्याज होता था ना वो बहुत ही हाई होता था तो the tribal's market and commerce often meant debt and poverty तो इसकी वाज़ासी क्या हो गया जो tribal community थी वहाँ पर एक्दम market जो था जो ट्राइबल का वह एक्दम डाउन हो गया तो जो tribal community थी वह एक्दम debt में चली गई देवे में चली गई और वहाँ पर एक्दम poverty आ गई थी एक्दम गरीभी आ गई थी therefore came to see the money lenders and traders as evil outsiders and the cause of their misery और इसलिए जो tribal है वह ऐसा मानते थे कि जो money lenders है जो यह trader है वो उनके लिए एक evil outsiders है मतलब एक dukins है उनके लिए sorry तो इसलिए यह कुछ reasons थे जिसकी वजह से यह tribal family जो है जो tribal community हो यह उनका मानना था कि जो money lenders है जो traders है जो उनके साथ गलत कर रहे है इसलिए यह लोग का कहना था उनका यह माना था कि यह दोनों उनके लिए क्या है एक evil outsiders एक डिकूज है उनके लिए and the cause of their misery और इसलिए उनके उपर जो भी मतलब मुसिबत आ रही है यह उनका main reason है money lenders and traders right so that's all for today आज के लिए students हम इतना रखते हैं hope you understand this chapter up to here okay then thank you and have a great day bye bye